Hello Friends, Welcome back to my channel Friends, ये मिठाई के खाली डब्रे हैं हम मिठाई खाने के बाद इन्हें अक्सर फैंक देते हैं या ऐसे ही रखे रखते हैं तो चलिए मैं आपको बताते हूँ कि मैं आज इन से क्या बनाने जा रही हूँ सबसे पहले क्या करना है कि यह जो बड़ा वाला कंटेंडर है इसकी लीड हमें निकार के ले लेनी है और यह चोटे वाला है इसको हमने अला कर लेना है काट के इसकी लीड हमें यहां से काट के अला कर लेनी है तो यह देखिए मैंने लीड को काट के अला कर लिया है अब हमने क्या करना है कि इसकी हमें जरूरत नहीं है तो हमने यह साइड में रख देनी है और इसको हमने यहां से काटके अलग कर लेना है तो यह देखी मैंने इसको काटके अलग कर लिया अब हमने क्या करना है कि एक सूवी लेनी है और ऐसे हमने यहां पर हैंक करने के लिए इसमें धाका लगा लेना है यह देखिए ऐसे और इसको यहां से काट के इसमें अच्छे से काट लगा लेना है तो देखिए मैंने यहां पर काट लगा लिए और जो एक्षा धाक है ना उसको हमने काट लेना है ऐसे तो यह हमारा हैंक करने के लिए हो गया अब हमने क्या करना है कि नीड के बरबर कोई पेपर ले लेना है और इसको साइट से ऐसे गुलाई दे देनी है चारों कौनों से हमने थोड़ी थोड़ी से गुलाई दे देनी है इस तरीके से मैंने पेपर के चारों कौनों में गुलाई इसलिए मारी है क्योंकि यह जो डीड है इसके चारों तरफ भी ऐसे गुलाई लगी हुई है तो बुलाई करने से क्या होगा कि जो हमारी डीड है वो उसंदर दीखेगी तो इस तरह फिर हमने किसी भी ग्लिव से इसको चिपका लेना है आप यहां पर कोई भी ग्लिव लगा सकते हो और इस तरह से फिर हमने इसको अच्छे से चिपका लेना है यह देखिए यह चिपक गया है तो देखिए अब यह अच्छे से चिपक चुका है अब हमने क्या करना है कि यह वाला हिस्सा जो है ग्लिव गन की सैतर से हमने इसके ऊपर चिपका देना है ऐसे इस तरह से हमने इसके ऊपर इसको चिपका लेना है तो देखिए मैंने इसके उपर इसको चिपका लिया अब हमने क्या करना है कि कोई पेपर का पीस लेना है और उस पे गल्यू लगाके अच्छे से हमने गल्यू लगा लेना है और इस पे इस साइट चिपका लेना है ऐसे यह देखिए इस तरह से हमने इसके उपर चिपका लेन ऀसी तरह हमने एक छोटा सá पीस ऐसे करके चिपका लेना है तो देखिए मैंने जिस तरह नीचे चिपका लिया है तो देखिए यह ऐसा लग रहा है आप मेरी देखते हैं प्रीज कोमेंट करके मुझे बताया करें ता कि मैं भी जान पाऊ कि मेरी वडियो कहां कहां से देखी जाती है आप इसका मर्टि पर्पर्पस यूज कर सकते हो आप चाहू तो इसे कीचन में भी उज़ कर सकते हो और अपने मेकप का समान भी इसमें डार के रख सकते हो तो ये देखिए फेंस ये समान डारने के बाद ऐसा दिख रहा है सब्सक्राइब कर से घेखिए वाद पारस आपने में भी जाती है